हेलो गाइस, अगर आप एक व्हाट्सएप यूज़र हो और आपको पता नहीं व्हाट्सएप को क्रोम ब्राउज़र में कैसे चलाया जाता है तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है, क्योंकि आज हम आपको दिखाएंगे आप अपना व्हाट्सएप को क्रोम ब्राउज़र में कैसे चला सकते हो, वो भी बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की मदद से। तो इसके लिए सबसे पहले आपको चला जाना है क्रोम पर। तो देखिए मैं क्रोम पर चला जाता हूँ और क्रोम पर जाने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है WhatsApp web dot com. तो देखिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ WhatsApp web dot com और लिखने के बाद आपको इसे सर्च कर लेना है। तो देखिए मैं सर्च कर लेता हूँ और सर्च करने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा और आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो आपको क्या करना होगा, आपको चला जाना है ऊपर पे और ऊपर पे जो यहाँ पर थ्री डॉट लाइन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट मोड को ऑन कर लेना है। तो देखिए मैं यहाँ पर कर लेता हूँ डेस्कटॉप साइट मोड ऑन। और जब भी आप डेस्कटॉप साइट मोड ऑन करोगे तो आपके पास फिर से कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ये देखिए। और राइट साइड पर आप देख सकते हो एक क्यूआर कोड भी आ गया है। तो आपको क्या करना है, आपको इसे ऐसे ही रख देना है और अब आपको चला जाना है व्हाट्सएप पर। तो चलिए मैं अपना व्हाट्सएप को ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए मेरा व्हाट्सएप आ गया है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। और व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपका राइट साइड पे ऊपर पे दो थ्री डॉट लाइन है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो लिंक डिवाइस एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से लिंक ए डिवाइस पे क्लिक कर देना है। तो देखिए मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूज़ मोबाइल डेटा जो लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो एक स्कैनर ओपन हो गया है। और अब आपको क्या करना है, आपको इस स्कैनर से उस क्यूआर कोड को स्कैन करना है जो कि क्रोम में खुला हुआ था। और स्कैन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकोगे मेरा जो व्हाट्सएप है वो पूरा का पूरा क्रोम में खुल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो व्हाट्सएप है वो पूरा का पूरा क्रोम ब्राउज़र में खुल गया है। तो मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए। तो गाइस सिर्फ मेरा ही नहीं, आप किसी का भी व्हाट्सएप ऐसे क्रोम ब्राउज़र में खुल सकते हो और आप यहाँ से किसी के भी साथ बात कर सकते हो या फोटो वीडियो कुछ भी शेयर भी कर सकते हो। आप व्हाट्सएप पे जो जो काम कर सकते हो और सभी काम आप यहाँ से कर सकते हो। तो वीडियो अगर अच्छा लगे एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि आपका जो फ्रेंड है वो भी इस बारे में जान पाए और सीख पाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।